नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Apni Class पर। दोस्तों, दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही है। दोस्तों, खबर यह है कि दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों को बची परीक्षाएँ देनी ही होंगी, उन्हें बिना परीक्षा दिए जनरल प्रमोशन देकर पास नहीं किया जाएगा। दोस्तों, इस संबंध में बोर्ड ने अभी-अभी ऑफिशियल जानकारी दे दी है। जैसा कि आप देख सकते हैं, आज ही अखबार के अंदर ऑफिशियल खबर आई है जिसमें बताया गया है दसवीं और बारहवीं परीक्षा में नहीं मिलेगा जनरल प्रमोशन। तो दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि जो आपकी परीक्षाएं बच गई है वे निश्चित रूप से होने वाली है, आपको जनरल प्रमोशन है वो नहीं मिलने वाला। दोस्तों, आगे लिखा हुआ है लॉकडाउन खत्म होने के बाद आएगा नया आदेश, यानी कि जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा उसके बाद में आपका जो नया टाइम टेबल है वो बोर्ड है वो जारी कर देगा। दोस्तों, जैसा कि आप ऊपर ही ऊपर देख सकते हैं, लिखा हुआ है शिक्षा विभाग वार्षिक परीक्षा में जनरल प्रमोशन दिए जाने की चल रही थी अटकलें। दोस्तों, विद्यार्थी लगातार यही सोच रहे थे कि अब जो टाइम है वो निकल चुका है, परीक्षा करवाना असंभव है। इसलिए विद्यार्थी सोच रहे थे कि जो परीक्षाएं हमारी रह गई है उसमें प्री बोर्ड या अर्धवार्षिक के जो नंबर हैं उसके आधार पर हमारे को जनरल प्रमोशन दे दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा। बोर्ड ने साफ कर दिया है कि जो आपकी परीक्षाएं बच गई है उनको लॉकडाउन के बाद में करवाया जाएगा। आगे देख सकते हैं लिखा हुआ है शासन ने जारी किए आदेश कि आपकी जो परीक्षाएं हैं वो होगी और लॉकडाउन खत्म होने के बाद में नया आदेश है, जो नया टाइम टेबल है वो जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों, देखते हैं कि परीक्षाएं कब होगी, पूरी जानकारी क्या है। दोस्तों, जब मैं इस खबर को जूम करता हूं तो देख सकते हैं लिखा हुआ है कोरोना वायरस संक्रमण के मद्देनजर देश भर में लॉकडाउन के कारण कक्षा दसवीं व बारहवीं की वार्षिक परीक्षा में जनरल प्रमोशन दिए जाने की अटकलों पर स्कूल शिक्षा विभाग ने विराम लगा दिया है। कहने का मतलब यह है कि विद्यार्थी लगातार यही सोच रहे थे कि जो अब टाइम है वो निकल चुका है, अब परीक्षा नहीं होगी। दोस्तों, लेकिन जो स्कूल शिक्षा विभाग है उसने इन अटकलों पर विराम लगा दिया है और बताया है कि लॉकडाउन के बाद परीक्षा कराएंगे और आप अपनी तैयारी पूरी रखो। दोस्तों, आगे देख सकते हैं लिखा हुआ है विभाग ने दोनों कक्षाओं के बचे हुए विषयों की परीक्षाएं लॉकडाउन समाप्त होने के बाद लेने के आदेश जारी किए हैं। यानी कि स्कूल शिक्षा विभाग ने कहा है कि जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा, हम लॉकडाउन खत्म होने के तुरंत बाद आपकी बची परीक्षाएं करा लेंगे और जल्द से जल्द रिजल्ट देने की कोशिश करेंगे। आगे लिखा हुआ है कक्षा दसवीं में दो और बारहवीं में नौ विषयों की परीक्षा होना है, यानी कि आपकी कक्षा दसवीं में दो परीक्षाएं बची है, कक्षा बारहवीं में नौ परीक्षाएं बची है। दोस्तों, आगे लिखा हुआ है स्कूल शिक्षा विभाग के उप सचिव प्रमोद सिंह द्वारा जारी किए गए आदेश में कहा गया है कि माध्यमिक शिक्षा मंडल की कक्षा दसवीं और बारहवीं की जिन विषयों की परीक्षाएं आयोजित नहीं की जा सकी है उन विषयों की परीक्षा लॉकडाउन अवधि समाप्त होने के बाद ली जाएगी। यानी कि बोर्ड के उप सचिव प्रमोद सिंह जी ने साफ कर दिया है कि कक्षा दसवीं और बारहवीं की बची परीक्षाएँ निश्चित रूप से होने वाली है। विद्यार्थी तैयारी शुरू कर दें। दोस्तों, विद्यार्थी किसी भी यहाँ पे अटकल में ना फंसें कि परीक्षा नहीं होगी, समय निकल चुका है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। परीक्षा लॉकडाउन के बाद होने वाली है। देख सकते हैं आगे लिखा हुआ है, परीक्षा का टाइम टेबल माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा घोषित किया जाएगा। दोस्तों, इसके अलावा आगे लिखा हुआ है, दसवीं और बारहवीं की परीक्षा में भी जनरल प्रमोशन मिलने की अटकलें लगाई जा रही थी। दोस्तों, हुआ क्या था, देश के सभी विद्यार्थियों ने ट्विटर पर हैशटैग जनरल प्रमोशन के ट्वीट किए थे, जिससे कल से ही ट्विटर पर दो नंबर पर यह बात ट्रेंडिंग कर रही थी। दोस्तों, इससे क्या हुआ कि केंद्र सरकार की जो चिंता है वो बढ़ गई। केंद्र सरकार ने साफ कह दिया विद्यार्थियों की परीक्षा लॉकडाउन के बाद करवाई जाएगी। दोस्तों, दसवीं व बारहवीं परीक्षा के संबंध में विभाग केंद्र सरकार की अनुमति का इंतजार कर रहा था। दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि देश की जितनी भी राज्य सरकारें हैं वो केंद्र सरकार के फैसले पर निर्भर थी। अब केंद्र सरकार क्या फैसला लेती है, क्या वो परीक्षा कराती है या जनरल प्रमोशन दे देती है। लेकिन केंद्र सरकार जो कि सीबीएसई बोर्ड की परीक्षा करवाती है, उन्होंने अभी अभी कुछ दिन पहले निर्णय किया था कि एक जुलाई से सीबीएसई बोर्ड कक्षा दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं होंगी। अब दोस्तों, केंद्र सरकार ने और सभी राज्य सरकारों को कहा है कि आप अपने जो बोर्ड हैं उनकी जो परीक्षा तारीख है वो अपनी क्या आपकी जो कंडीशन है उसी के अनुसार घोषित कीजिए। यानी कि जो हमने सीबीएसई बोर्ड की घोषित की है एक जुलाई, वह ना कर करके आपके जो राज्य के अंदर जो कंडीशन है उसके हिसाब से आप अपनी परीक्षा तारीख घोषित कीजिए। तो दोस्तों, ये तो पक्का है कि आपकी जो परीक्षा है वो होगी। अब आप बताता हूं कि सीबीएसई बोर्ड के अलावा जितने भी बोर्ड रह गए हैं वो उनकी क्या परीक्षा तारीख रहने वाली है। दोस्तों, आपको बता दूं जितने भी यहाँ पे राज्य हैं उनके अंदर जो स्थिति है कोरोना वायरस की वो सामान्य है। तो दोस्तों, मेरे हिसाब से मई में तो परीक्षा नहीं होने वाली, लेकिन जो आपको जो टाइम टेबल है वो बताता हूँ, चार जून तक आपका जो टाइम टेबल है दोस्तों आ जाएगा। मैं आपके साथ में ये हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहता हूँ, चार जून तक आपका टाइम टेबल आएगा, आ जाएगा। विद्यार्थियों को असमंजस की स्थिति में नहीं रखा जाएगा क्योंकि विद्यार्थी पहले से ही चिंता और तनाव की स्थिति में है। दोस्तों, अब आपका परीक्षा है वो कब शुरू होगी? दोस्तों, दस जून के आसपास आपकी जो परीक्षा है हंड्रेड परसेंट शोरूम में दोस्तों दस जून के आसपास आपकी जो परीक्षा है वो भी शुरू हो जाएगी। और दोस्तों, कब तक चलेगी ये? पच्चीस जून तक चलेगी, पच्चीस जून तक चलेगी। और हर साल की तरह अगली कक्षा में जो प्रवेश है वो एक जुलाई से शुरू हो जाएगा। दोस्तों, केवल सीबीएसई बोर्ड की परीक्षाएं हैं वो एक जुलाई से शुरू होगी, लेकिन जितने भी राज्य बच गए हैं उनके जितने भी बोर्ड हैं उनकी जो परीक्षाएं हैं वो जून के अंतिम सप्ताह में खत्म हो जाएगी और अगली कक्षा में जो प्रवेश है वो एक जुलाई से शुरू हो जाएगा। दोस्तों, अब आप पूछोगे सर बिना रिजल्ट हम कैसे देख पाएंगे, क्या हमारा रिजल्ट जून के अंतिम सप्ताह में आ जाएगा? नहीं दोस्तों, रिजल्ट है वो जुलाई के अंतिम सप्ताह तक आएगा। दोस्तों, फिर आप अगली कक्षा में प्रवेश किस प्रकार से ले पाओगे?
लेकिन दोस्तों आपको बता दूं, प्रोविजनल जो एडमिशन होता है, अस्थायी एडमिशन आपको मिल जाएगा अगली कक्षा में। यदि आप पिछली कक्षा में जैसे कि दसवीं कक्षा के विद्यार्थी हो और आपको एक जुलाई से ग्यारहवीं कक्षा में बिठा दिया, तो अब आपको यदि आप फेल हो जाते हो तो फिर आपको फिर से दसवीं कक्षा में भेज दिया जाएगा। ये करना पड़ रहा है क्योंकि इसी परिस्थिति है दोस्तों, करना ही पड़ेगा, ऐसा कोई और चारा भी तो नहीं है, क्योंकि अगली कक्षा की पढ़ाई है वो भी प्रभावित होगी। मेन बात तो यही थी कि जो विद्यार्थी ये सोच रहा था कि हमें बची परीक्षाएं नहीं देनी पड़ेगी, हमारे को जनरल प्रमोशन मिल जाएगा, तो दोस्तों आप गलत सोच रहे थे। यहाँ पे साफ साफ गवर्नमेंट ने बता दिया है कि दसवीं और बारहवीं परीक्षा में नहीं मिलेगा जनरल प्रमोशन। तैयारी शुरू कर दो, अच्छे परसेंट आएंगे। मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आई, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।